नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए राजस्थान महत्वपूर्ण अपडेट है RSMSSB और आरपीएससी की तरफ से। तो आज आंसर की भी जारी की गई है और परिणाम भी जारी किया। परिणाम यानी कि वेटिंग लिस्ट जारी की गई है। क्या कट ऑफ रही है वो बताऊंगा आप लोगों को। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने तो अपना परिणाम जारी किया है, वेटिंग लिस्ट जारी की है और आंसर की जो है आरपीएससी ने जारी की है। तो चलिए आप लोगों को पूरी जानकारी बताऊँगा। आपको ये पीडीएफ कहाँ मिलेगी तो सारी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी जानकारी। सबसे पहले बता दूं आपको ये पीडीएफ वगैरह लेनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वेबसाइट का, तो वहां से डाउनलोड करना आपको, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप में भी मिल जाएगी। जो टेलीग्राम ग्रुप है हमारा Study IQ Academy के नाम से, कौन सा है? Study IQ Academy के नाम से। अब कौन सा रिजल्ट है, कौन सी आंसर की, वो सारी बताता हूँ आपको। तो यहाँ पर देखिए मित्रों, ये दोस्तों क्वेश्चन पेपर भी देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर जो है वरिष्ठ अध्यापक, तो उसके यहाँ पर आंसर की आ चुकी है और उसका क्वेश्चन पेपर भी आप लोग देख लीजिए, मिलान कर लीजिए अपने कितने क्वेश्चन सही निकल रहे हैं, क्या है पूरा मामला आप देख सकते हैं। अब बहुत जल्दी परिणाम भी जारी होगा तो वो भी हम आप लोगों को बता देंगे। तो ये देख लीजिए यहाँ पर ये पूरा पेपर है, आंसर की भी आप लोगों को बता देता हूँ। ये रही पूरा अपडेट। तो क्या अपडेट है ये अभी देख लीजिएगा कि जो है इक्कीस, बाईस और तेईस दिसंबर और छब्बीस दिसंबर को वरिष्ठ अध्यापक माध्यमिक शिक्षा विभाग की जो प्रतियोगी परीक्षा हुई थी दो हज़ार बाईस को, उसके चार विषयों social science, Hindi, English, Sanskrit की मॉडल उत्तर कुंजी जो है जारी कर दी गई है और उसका जो है पेपर भी जारी कर दिया है। आपत्ति दर्ज करवानी है तो बाईस तीन दो हज़ार तेईस से लेकर के चौबीस मार्च दो हज़ार तेईस रात्रि बारह बजे तक आप आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। और आपको जो आपत्ति दर्ज करवानी है वो स्टैंडर्ड बुक होनी चाहिए, ठीक है। उसका कहीं ना कहीं स्टैंडर्ड बुक में जो है मामला होना चाहिए और सौ रुपये का चालान लगेगा एक क्वेश्चन पर आपत्ति दर्ज करने के लिए। तो ये यहाँ पर आंसर की जारी हो चुकी है किसकी? आरपीएससी में वरिष्ठ अध्यापक की। किसकी? वरिष्ठ अध्यापक की। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों के लिए ये भी महत्वपूर्ण जानकारी थी, इंतजार था आपको। आप तीन चार दिनों से लगातार मांग भी कर रहे थे कि हमारे आंसर की नहीं आए, आंसर की नहीं आए, तो अब आंसर की भी आ चुकी है। अब परिणाम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने क्या जारी किया है तो वो भी आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ देख लीजिए मित्रों, ये परिणाम भी आ चुका है। यहाँ पर कनिष्ठ अभियंता संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा दो हज़ार बाईस की जो हुई थी उसी का यहाँ पर परिणाम जारी किया गया है आज के दिनांक में। तो चलिए आप लोगों को पूरी जानकारी बता देता हूँ। तो दोस्तों ये रही तो सार्वजनिक निर्माण विभाग, तो इसमें जो है एक कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है नॉन टीएसपी में, तो कट ऑफ गई है इसकी इकसठ पॉइंट अट्ठासी लड़की की, जनरल में इकसठ पॉइंट अट्ठासी कट ऑफ गई है। किसमें? ये गई है दोस्तों पीडब्ल्यूडी में। उसके अलावा यहाँ पर टीएसपी एरिया में भी एक जो है सिलेक्शन हुआ है लड़के का, तो 69.04 कट ऑफ गई है, ये टीएसपी एरिया में है। उसके अलावा पीएचईडी में जन स्वास्थ्य अभियांत्रिक विभाग में, इसमें यहाँ पर जो है पांच लड़कों का सिलेक्शन हुआ है, तो जनरल में इसकी कट ऑफ गई है लड़की की इकसठ और एसटी में लड़क, लड़, लड़कों की गई है सतहत्तर पॉइंट तैंतीस और ओबीसी की गई है यहाँ पर लड़कियों की सत्तावन। तो आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार ये कट ऑफ रही है। यहाँ पर तीनों कैटेगरी की बता दी, एसटी के सतहत्तर, जनरल की इकसठ और ओबीसी की सत्तावन, इस प्रकार कट ऑफ है। उसके अलावा यहाँ पर टीएसपी में ही जो है स्वायत्त शासन विभाग यानी कि जो डीएलबी विभाग है उसमें यहाँ पर चार लड़कों लड़कियों को सिलेक्शन हुआ है, तो उसमें भी आप देखेंगे तो जनरल की कट ऑफ गई है लड़कों की तो अठहत्तर, लड़कियों की साठ और ईडब्ल्यूएस में लड़कियों की चौवन कट ऑफ गई है। उसके अलावा पीडब्ल्यूडी डिप्लोमा वाले, सिविल डिप्लोमा वाले यहाँ पर चार लड़का लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है, तो यहाँ पर जनरल की कट ऑफ देखेंगे तो अस्सी है, लड़कियों की देखेंगे तो चौंसठ कट ऑफ है। उसके अलावा टीएसपी एरिया में भी एक सिलेक्शन हुआ है जिसकी चौहत्तर कट ऑफ है जनरल कैटेगरी से। उसके अलावा डिप्लोमा में पीएचईडी की देखेंगे तो यहाँ पर सात आठ बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, तो जनरल की कट ऑफ लड़कियों में तिरसठ, ईडब्ल्यूएस में पिचहत्तर लड़कों की और लड़कियों की इकसठ, एससी में इक्यावन, एसटी में चौहत्तर लड़कों की, लड़कियों की इक्यावन कट ऑफ है। एमबीसी में 69.63 कट ऑफ है। उसी प्रकार डीएलबी में कट ऑफ देखेंगे तो यहाँ पर जनरल की 80, एससी की एससी की पिचहत्तर और ओबीसी की 80 कट ऑफ रही है, तो जनरल ओबीसी की समान। उसके अलावा यहाँ पर पीएचडी विभाग में देखेंगे तो टीएसपी एरिया में जो कट ऑफ जनरल की छिहत्तर और लड़कियों की अड़सठ और एससी में सत्तर कट ऑफ है। एसटी में लड़कों की यहाँ लड़कियों की दोस्तों पचपन है और ओबीसी में लड़कों की पिचहत्तर है। पीएचडी कनिष्ठ अभियंता यांत्रिक विद्युत वाले जो बच्चे हैं, तीन लड़कों लड़कियों का सिलेक्शन हुआ है, तो यहाँ पर लड़कियों की लड़कों की कट ऑफ चौरासी और लड़कों लड़कियों की अट्ठावन कट ऑफ है। डीएलबी में देखेंगे यहाँ पर कट ऑफ तो एससी की तो अड़सठ कट ऑफ है, ओबीसी की तिरासी कट ऑफ है। और ये सारी जो पीडीएफ वगैरह है मेरे Telegram group study IQ academy में मिल जाएगी आप लोगों को, चिंता ना करें। उसके अलावा डीएलबी विभाग कनिष्ठ अभियंता विद्युत, तो इसमें जो कट ऑफ गई है जनरल की तिरासी और डब्ल्यू एस की तिरासी कट ऑफ है। तो इस प्रकार ये परिणाम जारी हो चुका है। तो जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई हो। आप लोगों का खुशियाँ मिल गई है कि सिलेक्शन हो गया, जयन बन गए हो आप, बधाई हो आपके लिए। तो दोस्तों और भी जो भी परिणाम जारी होंगे, सीईटी के आंसर की जारी होगी, सेकंड ग्रेड का जो भी रिजल्ट आएगा, फर्स्ट ग्रेड का, और आपके रीट का परिणाम वगैरह, सीईटी का परिणाम वगैरह, और हाई कोर्ट के आंसर की हाई कोर्ट का परिणाम वगैरह, जो भी जानकारी होगी सबसे पहले अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल Study IQ Academy को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए, और नहीं करेंगे तो आपकी मर्जी। और वैसे सब्सक्राइब करने में कोई पैसा वगैरह तो लगता नहीं है, बस एक लाल कलर का बटन दबाना है तो दबा दीजिए। आपका मन कर रहा है कि आपको हर अपडेट सबसे पहले मिले तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।